स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel S2T में। आज के शो science Thursday में हम बात करेंगे high voltage direct current transmission के बारे में। तो आइए जानते हैं। तो डायरेक्ट करंट के बारे में बात करने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि हम लोग AC यानी alternating current एक्चुअली इस्तेमाल क्यों करते हैं। तो सबसे पहले ये समझिए, इलेक्ट्रिसिटी का एक फाइनल वैल्यू होता है जिसे हम लोग वाट कहते हैं, कितना वाट खा रहा है, ठीक है। तो वाट है ऊर्जा। तो ऊर्जा का दो फैक्टर है, कैसे वो दो हिस्से से हिसाब लगाया जाता है, वोल्टेज इंटू एम्पेयर। तो प्रॉब्लम यह है कि अगर आप वोल्टेज बहुत बढ़ा देते एम्पेयर घट जाता है, अगर आपका what same है तो। ये मैथमेटिकल रिलेशनशिप है, ये फिजिक्स पे है, आपको इसमें कुछ सोचना नहीं है और आप पढ़े ही होंगे क्लास 6-7 में। तो हिसाब ये बनता है कि अगर आप वोल्टेज बढ़ा देते हैं तो आपका रेजिस्टेंस घट जा रहा है। मतलब आप 100 मेगावाट के पावर प्लांट से बात कर रहे हैं तो अगर वो वोल्टेज बढ़ाता चला गया उसका एम्पेयर घटता जाएगा। तो एम्पेयर घटा के फ़ायदा क्या होगा? एम्पेयर घटाने के बाद फ़ायदा ये होता है कि कंडक्टर है, जो भी कंडक्टर है, चाहे वो स्टील हो, एल्युमिनियम हो, कॉपर हो, चाहे कुछ भी हो, उसमें थोड़ी सी तो रेजिस्टेंस होती है, ज़ीरो तो नहीं होता है। और कोई भी, अनलेस आप सुपर कंडक्टर का बात कर रहे हैं, तो बिना सुपर कंडक्टर के तो सब में होता है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस जो है एम्पेयर के साथ रिएक्ट करके पावर देता है, तो पावर का मतलब ये होता है कि वो गर्म हो जाता है। तो इसीलिए आप तार में वोल्टेज का रेटिंग बहुत हाई देखते होंगे। आप कोई भी तार जो आप घर में इस्तेमाल करते हैं उस पर ध्यान दीजिएगा तो लिखा रहता है 1100 वोल्ट, मतलब अच्छा खासा वोल्टेज हैंडल करते हैं। लेकिन एम्प्स पे बहुत ये मतलब तिगड़म रहता है। एम्प पे लिखा रहता है भाई 2 एम्प, 3 एम्प, 6 एम्प। वही है कि एम्पेयर जैसे जैसे बढ़ते जाएगा तार का रेजिस्टेंस जो है उसके साथ ये मतलब मल्टीप्लाई हो जाएगा और पावर जो आपको दे रहा है, मतलब गर्मी जो निकल रहा है तार से, मतलब कोई सामान से नहीं, सिर्फ तार से, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उस गर्मी से तार खुद ही पिघल जाएगा, जो कि आप देखते होंगे कि आपके फ्यूज़ में उसी लगाया जाता है फ्यूज़ वायर, पतला सा तार है, ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी गया वो जल जाता है। तो वो सब को रोकने के लिए कि आप बिजली दूर तक भेज पाएँ एक तार में, और आपको मेंटेन करना पड़ेगा कि रेजिस्टेंस कम हो, तो आप बोलोगे कि भाई तार तो इतना मोटा तगड़ा होता है। अरे मोटा तगड़ा है और रेजिस्टेंस भी बहुत कम है, लेकिन पर मीटर मान लीजिए उसका रेजिस्टेंस 1 ओम है, 1000 किलोमीटर में उसका रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? तो समझ रहे हैं, वो इधर से उधर जा नहीं पाएगा, इसीलिए वोल्टेज कितना बढ़ाया जाता है। और ये सब करने के लिए कोई भी जनरेटर ऐसा नहीं बना होता है जो मतलब 10,000 वोल्ट, 11,000 वोल्ट या 50,000 वोल्ट या 300 kV तक बनाता है। कोई जनरेटर इतना नहीं बनाता है। जनरेटर नॉर्मल 3000, 4000, 5000, 10,000 के नीचे ही जनरेटर है। और ये मैं वो जनरेटर की बात कर रहा हूँ जो कोल पावर प्लांट में रहता है या मतलब हाइड्रो डैम में रहता है, वो सब जनरली बहुत ज़्यादा नहीं देता। लेकिन उसको लेके ऊपर बढ़ाना, मतलब उसका वोल्टेज बढ़ा देना और एम्परेज घटा देने का काम हम लोग करते हैं ट्रांसफार्मर से। यही है मेन रीज़न कि हम लोग ट्रांसफार्मर ये मतलब AC करंट इस्तेमाल करते हैं। बाकी कोई चीज़ इस AC का अच्छा नहीं है, सिर्फ इसी कारण से कि हम लोग उसका वोल्टेज लेके उस वोल्टेज को बहुत बढ़ा सकते हैं और बिना कोई साइड इफेक्ट के। तो ट्रांसफार्मर हम लोग इस्तेमाल करें। और ट्रांसफार्मर कोई भी चीज़ हिलता डुलता नहीं है, मतलब हाँ उसमें स्विचेस होंगे, अलग अलग जगह पे टैप्स होंगे, लेकिन बात अलग है। मतलब अपने एक ट्रांसफार्मर बने उसमें कुछ है नहीं जो हिल डोल रहा है। और ट्रांसफार्मर का ये प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन आप देख सकते हैं। सिंपली एक मैग्नेटिक कॉइल है, उस मैग्नेटिक कॉइल में आप साइड ए है, साइड बी है, साइड ए है इनपुट, साइड बी है आउटपुट। आप जैसा जैसा कॉइलिंग उस कॉइल के ऊपर करते हैं, मैग्नेटिक कॉइल के ऊपर, मान लीजिए आप चाहते हैं कि वोल्टेज बढ़ जाए तो आप दूसरे साइड का कॉइल ज़्यादा कर देते हैं कि वोल्टेज बढ़ जाए। जो रेशियो दोनों के कॉइल में होता है उतना स्पीड से आपको वोल्टेज बढ़ जाएगा, और वोल्टेज बढ़ेगा और एम्परेज आपका ऑटोमेटिकली घट जाएगा, आपको सोचना भी नहीं है, एम्परेज अपने आप घट जाएगा। तो इसी के चलते हम लोग एसी इस्तेमाल करते हैं। एसी करंट का और कोई रीज़न नहीं है। टेस्ला का बुद्धि इसी चीज़ में है और किसी चीज़ में नहीं है। मतलब इसी के चलते एसी चला, डीसी नहीं तो जीत जाता, लेकिन डीसी को आप बढ़ा नहीं सकते, डीसी का वोल्टेज लेके आप कुछ कर नहीं सकते, डीसी आप ट्रांसफार्मर में नहीं डाल सकते। तो अच्छा, एसी हम लोग 100 साल से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो क्या इसका कोई साइड इफेक्ट है? हाँ है। सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है कि स्किन इफेक्ट। इसका मतलब होता है कि जितनी बार AC on off on off on off हो रहा है, जैसे कि आपको पता ही होगा कि 50 हर्ट्स अपने घर में आता है, तो वो ऑन ऑफ ऑन ऑफ होने के चलते एक मैग्नेटिक फील्ड बनती है, जैसे तभी तो ट्रांसफार्मर चल रहा है। उसका एक साइड इफेक्ट ये आ जाता है कि कोई भी कंडक्टर हो, चाहे कितना भी मोटा हो या पतला हो, उसमें एक स्किन इफेक्ट आ जाता है कि जितने इलेक्ट्रॉन्स का ट्रैवल हो रहा है, जो इलेक्ट्रॉन्स इधर से उधर जा रहे हैं, वो सिर्फ स्किन पे जाते हैं। तो बीच में आपका खाली है, बीच का आपका वेस्ट हो गया है। अगर मतलब आप चाहें तो आपके लिए एक मोटा तार की जगह पे एक पतला पाइप भी डाल दीजिए, पतला पाइप और मोटे तार में कोई अंतर नहीं है, तार सिर्फ बर्बाद हो जाता है, क्योंकि ये एसी का नेचर ही है कि वो स्किन इफेक्ट क्रिएट करेगा। तो स्किन इफेक्ट जैसे जैसे बढ़ता जाता है, तो आप अगर बहुत मोटा तार लेते हैं तो एकदम हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त तार लेते हैं, वो जाएगा ही नहीं, सिर्फ ऊपर से जाएगा और बीच वाला एरिया खाली रहेगा, तो आपका रेजिस्टेंस का कोई मतलब नहीं आ रहा है। तो इसको सॉल्व करने के लिए अभी हमारे करंट पावर प्लांट आप इस तरह के तार देखते होंगे, जो एक तार के साथ कुछ ज़्यादा 3-4 ठो पतले पतले तार दिए जाते हैं, इसीलिए कि एक मोटर तार देने का कोई मतलब नहीं है, 4-5 ठो पतले पतले तार दे के कम बजट में निपटाने का कोशिश किया जाता है। लेकिन समझ लीजिए ये खुद में है, ये एसी के खुद में है कि ये बर्बाद कर देगा कंडक्टर, मतलब आप कोई भी कंडक्टर कितना भी पतला हो वो सेंटर में खाली रहता है। तो और आपको पता ही है बहुत पतला तार बनाएंगे, फ्यूज थोड़ी बनाना है आपको, मेगावाट बाय मेगावाट पावर ले जाना इधर से उधर, तो उसके लिए तो आपको तो थोड़ा हष्ट पुष्ट चाहिए, तो बहुत मेहनत करना पड़ता है। आप मोटा नहीं बना सकते, वेस्ट हो जाएगा, और बहुत सारा पतला बनाता तो झंझट हो जाता है उसको हैंडल करने में। और जितना फ्रीक्वेंसी बढ़ता जाएगा उतना नुकसान होता है, बढ़ता ही चला जाता है स्किन इफेक्ट से। प्लेन में हम लोग 300 हर्ट्ज इस्तेमाल करते हैं, मतलब जो भी आप जंबो जेट देखते हैं, कमर्शियल एयरलाइन देखते हैं, वो इसलिए इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि अगर हर्ट्ज आपका बढ़ जाता है तो ट्रांसफार्मर छोटा हो जाता है, आपका मोटर छोटा हो जाता है, आपका कंप्रेसर छोटा हो जाता है, जो कि ये सब मतलब एयरपोर्ट में लगाया, एयरपोर्ट बोल रहा हूँ, एरोप्लेन में लगाया होता है। तो अगर वो सब छोटा हो जाता है तो प्लेन का वजन कम हो जाता है, और प्लेन को बिजली कई किलोमीटर तक तो नहीं ले जाना है ना, प्लेन तो छोटा ही चीज़ है। तो शहर में आप ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन आप प्लेन में कर सकते हैं। तो शहर में अगर आपका हर्ट्ज 50-60 है, ठीक है, 50-60 से ऊपर गया तो बस नुकसान बढ़ जाएगा। फिर आप इसीलिए ध्यान दीजिए, कभी भी आप अपने ट्रांसफार्मर पर ध्यान दीजिए, हमेशा KVA में लिखा रहता है, किलो वोल्ट एम्पेयर। वो तिगड़म यही है कि किलो वाट में आपको बिजली नहीं मतलब अगर आप Transformer बनाते हैं किलोवाट में आप नहीं ठीक से कर पाइएगा, क्योंकि मैग्नेटिक नेचर जो है एसी का, और वो ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रहा है, तो वो एक इफेक्ट क्रिएट कर देता है जिसे हम लोग कहते हैं पावर फैक्टर। वो पावर फैक्टर प्लस आपका जो रियल पावर कंजम्पशन है वो दोनों मिला के Transformer को उतना तगड़ा होना चाहिए कि वो भेज सके। तो मान लीजिए जैसे आपका मोटर है, लिखा है कि 1 किलोवाट का है, तो उसका एक पावर फैक्टर होगा, जैसे मान लीजिए 0.8 है, तो वो पावर फैक्टर मल्टीप्लाई होगा। उसके बाद ये हो रहा है कि 1 किलोवाट के मोटर को चलाने के लिए उसको Transformer को करीब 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 ये 1200 वाट भेजना पड़ता है। तो समझ रहे कितनी बर्बादी हो जाती है इसके चलते कि मतलब इसीलिए आपका Transformer या इन्वर्टर आप ध्यान से देखिए तो केवीए में तो बहुत लिखा रहता है, लेकिन किलोवाट में देखिए छोटा रहता है। आप 2 kVA का ये लीजिएगा यूपीएस तो साफ साफ लिखा रहेगा प्लीज़ 1600 वाट से ऊपर का रेट लोड मत डालिए, 2 किलोवाट का लोड आप नहीं डाल सकते उस पर। तो वही है, किलोवाट और किलो वोल्ट का झमेला हो जाता है, बहुत बिजली बर्बादी होती है इसमें। फिर चूंकि तार जो है उसमें मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है जितनी बार उसमें इलेक्ट्रिसिटी जाती है, और जितनी बार फील्ड कोलैप्स हो रहा है, यानी जब जैसे वो ऑफ हो रहा है, जीरो हो रहा है, वो फील्ड कोलैप्स करता है, कैपेसिटर की तरह बिहेव करने लगता है। और कैपेसिटर डीसी भी करेगा, लेकिन डीसी सिर्फ एक बार करेगा, जब आपने करंट चालू किया एक बार डीसी की तरफ बिहेव किया। एसी में तो वो हर बार हर बार हर बार on off on off on off होता रह रहा है, तो उसके चलते से केबल में कैपेसिटेंस आ जाती है। तो मतलब अगर मान लीजिए आपका मैथ बता रहा है कि आपने तार का हिसाब लिया, स्किन इफेक्ट का भी हिसाब लगा लिया कि ठीक है मैं यहाँ से बिजली भेजूंगा 100 किलोमीटर दूर, मेरे को इतना बिजली मिलना चाहिए, जरूरी नहीं कि मिलेगा, कम हो जाएगा। और 1000 किलोमीटर पर तो लगभग ना हो जाएगा, 5000 किलोमीटर पर कुछ नहीं आएगा, उधर लाइट बल्ब भी नहीं चलेगा, क्योंकि ये कैपेसिटेंस के चलते बहुत ज़्यादा अटेन्यूएशन होता है। मतलब ये समझिए ऊर्जा खत्म होते जाती है। आप यहाँ से 10 मेगावाट भेजे, उधर जाते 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 1 मेगावाट हो जाता है, तो भेजने का फ़ायदा ही क्या हुआ। तो ये एसी लाइन का खुद का लिमिटेशन है। दूसरा, आप इसको ज़मीन के अंदर नहीं दफना सकते। कम पावर का जो कि घर के लिए है या जो कि Transformer में जाता है, जो कि 11,000 वोल्ट का जो सब स्टेशन से आपके Transformer में आ रहा है, वो सब आप दफना सकते हो, उसमें ज़्यादा पावर नहीं होता, उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जो बिजली का लाइन है, जो इस तरह के लाइन है जो कि आपके सब स्टेशन को बिजली देते हैं, इसको दफनाना मुश्किल बात है। प्रॉब्लम यह है कि चूंकि इसका मैग्नेटिक फील्ड है और इसका कैपेसिटेंस बढ़ जाएगा अगर उसके अगल बगल काफ़ी मिट्टी रहे या पानी रहे। जैसे मान लीजिए नदी के अंदर अगर आप तार डाल दिए, मतलब आप सील करके आप तार डाल दिए, फिर भी मैग्नेटिक फील्ड तो सील के बाहर आ जा रहा है ना, मैग्नेटिक फील्ड को आप रोक नहीं सकते। तो तिगड़म ये होता है कि बहुत बर्बाद हो जाती है ऊर्जा। मतलब अगर समुद्र के अंदर से आप तार बिछाना चाहते हैं, आप 30 किलोमीटर से आगे जा नहीं सकते, वो एसी का पावर पूरा खत्म हो जाएगा। तो इसीलिए आप इस तरह के लाइन कभी अंडरग्राउंड नहीं देखें। किया जा सकता है छोटे डिस्टेंस के लिए कभी कभी किया जाता है, लेकिन ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा अगर ऐसा किया जाता है तो, क्योंकि ये अपना एनर्जी बहुत लूज़ करता है। अब एनर्जी लूज़ कर रहा है तो पावर प्लांट बढ़ा देता है, अपना एनर्जी प्रोडक्शन बढ़ा देता है, तो इसकी गर्मी बढ़ जाती है। तो इसीलिए अगर आप एक तार एक ही कंपनी से खरीदिए, एक ही वोल्ट के लिए रेटिंग का खरीदिएगा, वो सीधा सीधा लिखा रहता है भैया अगर आप ऐसे हवा में टांग रहे हैं 50 साल की वारंटी मिलेगी, ज़मीन में गाड़ रहे हैं 25 साल की मिलेगी, और 25 भी बहुत हो गया वो जनरली, क्योंकि लॉस के चलते वो गर्म होगा, गर्म होने के चलते आप और बिजली भेजोगे क्योंकि उधर आपको भेजना है, वही आपको पैसा दे रहे हैं, तो उधर भेजने के लिए आप और बिजली भेजोगे, वो गर्म हो जाएगा, गर्म होते होते जल्दी खराब हो जाता है। तो इस तरह का तार करना ऐसा नहीं कि नहीं किया जा सकता, बस बर्बादी बहुत होती है। ये सब एसी का खुद का नुकसान, मतलब इसका आप कुछ नहीं कर सकते। हाँ, एक चीज़ कर सकते हैं, आप फ्रीक्वेंसी घटा सकते हैं, लेकिन हम लोग का मतलब पूरा दुनिया बन चुका है 50 हर्ट्स और 60 हर्ट्स पे, तो उसको घटाना अच्छी बात नहीं है, मतलब अब नहीं घटाया जा सकता। और घटाएंगे तो आपको सारा पंखा चलना, मतलब पंखा रेंगने लगेगा, क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी से उसका रोटेशन, वोल्टेज से नहीं है। वोल्टेज से डिपेंड करता है कि वो टॉर्क है कि नहीं, और टॉर्क से फर्क पड़ता है कि एक्चुअली घूम पा रहा है कि नहीं। लेकिन मान लीजिए आपका वोल्टेज एकदम फिक्स है, लेकिन आपने हर्ट्स घटा दिया तो आरपीएम उसका कम हो जाएगा। इसीलिए आरपीएम ये मतलब हर्ट्स अब नहीं चेंज कर सकते। बीच में कोशिश की गई थी कि रेलवे के लिए 25 हर्ट्स का सिस्टम इस्तेमाल किया जाए ताकि वो मतलब रेलवे ज़्यादा बिजली बर्बाद ना करे, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं रहा। तो डीसी का फ़ायदा के बारे में जानते हैं। डीसी का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि कंडक्टर जो भी आप जो भी तार खरीद रहे हैं आप उसका पूरा पैसा निकाल रहे हैं, आप उससे पूरी वसूली कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो कंडक्टर के सिर्फ साइड में जा रहा है, वो पूरे कंडक्टर से जा रहा है। तो आपका तार या तो आप छोटा कर लीजिए, या तो अगर वही तार इस्तेमाल करते हैं आप 30 से 40% ताकत ज़्यादा दे सकते हैं उसी तार में। आपको मतलब कुछ चेंज भी नहीं करना, आप उसी तार में ज़्यादा बिजली भेज पाएंगे। और बहुत मोटा कंडक्टर आप इस्तेमाल कर पाएंगे। जैसे अगर मान लीजिए आप ज़मीन में दफना रहे तो मोटे हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त तार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो 3-4 गो छोटे छोटे तार खरीदने की जगह एक भरपूर तार बना लीजिए और वो आप कर पाएंगे। No skin effect. दूसरा, ट्रांसमिशन जो कि कैपेसिटेंस के चलते बर्बादी होती है एसी में, वो इसमें नहीं होता है। यानी कि अगर मान लीजिए हिमालय में आपका कहीं कोई पावर प्लांट है और आपको साउथ इंडिया में कहीं बिजली चाहिए, वो ला सकता है इतना दूर। चाइना इसीलिए इसमें इतना इन्वेस्ट कर रहा है डीसी पावर लाइन के चलते, क्योंकि वो चाइना का जो आबादी है वो है सी साइड में, मतलब अपना उसका कहिए तटीय क्षेत्र में है। अब उसका जितना एनर्जी सोर्स है वो है इसका इधर नॉर्थ में, मतलब अपना हिमालय के पास। अब वहाँ से यहाँ का दूरी है करीब 4000 से 5000 किलोमीटर तक। उतना दूर एसी तो बिजली भेज ही नहीं पाएगा, खत्म हो जाएगा, मतलब तार में ही बिजली खत्म हो जाएगा, तो सवाल ही नहीं बनता है कि उसको इस्तेमाल करेंगे। तो डीसी पे इसीलिए मेहनत किया जाता है कि अगर आपको बहुत दूर बिजली भेजना है तो आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, इसमें वो तिगड़म नहीं है रिएक्टिव पावर और एक्टिव पावर का। तो ये अगर 2 किलोवाट बोल रहा है तो 2 किलोवाट उधर जा रहा है, इसमें आपको सोचना नहीं पड़ता है। और जो एक्टिव पावर है वो सब स्टेशन संभालेगा, मतलब सब स्टेशन के लिए पावर प्लांट को नहीं सोचना पड़ेगा। पावर प्लांट और सब स्टेशन के बीच की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। ये आपके घर तक डीसी कोई नहीं भेजने वाला है, ये बात आप एकदम ध्यान से समझिए। डीसी लाइन के बारे में कोई सोच भी नहीं रहा है कि हम घर में डीसी भेजेंगे, घर घर में डीसी होगा। हिसाब बस ये है कि हम लोग मतलब पावर प्लांट से, कोई भी कोयला पावर प्लांट है या सोलर फार्म है जिसका वीडियो देख सकते हैं, वहाँ से जो बिजली आ रही है वो डीसी के रास्ते आपके सब स्टेशन में जाएगी, वहाँ से आपके घर में एसी में जाएगी। तो पावर प्लांट से सब स्टेशन तक का बर्बादी को कम करना चाहते हैं। और अगर वो ऊंचे ऊंचे टावर को ज़मीन के नीचे दफना देते हैं, बहुत फ़ायदा होगा उससे।
तो ये आप समझिए, और इसको अंडरग्राउंड कर सकते हो। और बहुत जगह आप देखते होंगे इस तरह के फोटो मिलते होंगे जो समुंदर में है, विंड फार्म है आपका, विंड फार्म पे भी आप मेरा वीडियो देख सकते हैं। तो विंड है, ठीक है, समुद्र में बहुत है, बहुत अच्छे से बिजली मिल रही है, ठीक है, लेकिन उसको भेजोगे कैसे? एसी में भेजिएगा 30 किलोमीटर से ज़्यादा आगे आप जा नहीं पाइएगा। 600 किलोमीटर दूर तक अगर आप लगा दिए अपना विंड फार्म तो उसको डीसी के माध्यम से ही ला सकते हैं, एसी से आप ला नहीं सकते। तो इसीलिए डीसी पे इतना मेहनत किया जा रहा है अभी। और ये समझिए कि एसी लाइन जो है, आप कोई भी एसी करंट लीजिए, वो आप एक मतलब एक पावर प्लांट, एक कोयला पावर प्लांट है आपका, दूसरे कोयला पावर प्लांट से सीधे नहीं जोड़ सकते। बस ऐसा नहीं कि तार लिए जोड़ दिए, आप बोलोगे 3 फेज है तो ठीक है 3 फेज जोड़ देते हैं, एक न्यूट्रल लाइन जोड़ देते हैं, नहीं जोड़ सकते, क्योंकि एसी में बहुत सारे चीज़ें होते हैं। सबसे पहले तो आपको मैंने बताया हर्ट्स, जैसे मान लीजिए आप यहाँ से यहाँ कूदने का कोशिश की, ये दोनों एक दूसरे को उड़ा डालेगा क्योंकि एक 50 एक 60 है। डीसी में आप सीधे दे दो, और वो वाले जो लोग कन्वर्ट कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए एक सब स्टेशन बोल रहा है यहाँ पे आप बॉर्डर में बना दिए हैं पावर प्लांट, ठीक है, लेकिन एक बोल रहा है हमको 50 दो, एक बोल रहा है 60 दो। आप अपना जनरेटर को नहीं छेड़िएगा, आप बस बोलिए देखो ये मेरा डीसी लाइन है, तुम जो करना है करो, 50 चाहिए तो 50 निकालो, 60 चाहिए 60 निकालो, तुमको जो चाहिए तुम निकाल लो। आप मतलब लोगों को दे सकते हैं भैया तुम करो जो करना है। मतलब उससे फ़ायदा ये होता है कि स्टेबल हो जाता है ग्रिड में, क्योंकि कई बार काफ़ी सारे जनरेटर को, जैसे जितने कोल पावर प्लांट है इंडिया के, जितने कोल पावर प्लांट है सब जुड़े हुए हैं ग्रिड से, सबका जनरेटर को मेंटेन रखना पड़ता है कि एक आरपीएम पे घूमे, एक जैसा फ्रीक्वेंसी पैदा करे, और ये जो फेज़ है, जो 3 फेज इलेक्ट्रिसिटी है एकदम बराबर रखी जाए। मतलब थोड़ा सा स्लिप होता है, ऐसा कोई भी सिस्टम परफेक्ट नहीं होता है, थोड़ा स्लिप होता है, लेकिन कोशिश की जाती है कि कोशिश क्या कहूँ, हष्ट पुष्ट करोड़ों के करोड़ों खर्चे लगाए जाते हैं, इक्विपमेंट लगाए जाते हैं कि ये कम से कम इधर से उधर हो। और अगर ये फिसल गया ज़्यादा, मान लीजिए कोई एक पावर प्लांट ये फिसल गया उसका, वो पूरा अगर किस्मत अच्छा रहा तो सिर्फ फ्यूज़ उड़ेगा, मतलब, और मैं फ्यूज़ इसका बात कर रहा हूँ सब स्टेशन वाला, ऐसा नहीं कि जहाँ वहाँ एक बस एमसीबी है उसको दोबारा चालू कर दिया काम करने लगा वो, और वो डैमेज भी कर सकता है। इसलिए इसमें कोई भी ऐसे आप बस जोड़ नहीं सकते, तार लेके बस ऐसे ऐंठ नहीं सकते। तो पावर प्लांट के लिए बहुत तिगड़म बात है। डीसी में ऐसा कुछ नहीं सोचना है, डीसी में बस भैया ये है वोल्टेज और ये है पोलैरिटी, पोलैरिटी मतलब ये प्लस है ये माइनस है, वो दोनों आपको बस उलटना पुलटना नहीं है और बस लगा देना है, कुछ आपको नहीं सोचना है। आपको ना फ्रीक्वेंसी का सोचना है 50 हर्ट्ज है कि 60 हर्ट्ज है, नहीं सोचना है। आपको नहीं सोचना है 3 फेज है, 3 फेज का कौन एंगल है, कौन कितना चल रहा है, नहीं, कोई टेंशन नहीं, बस प्लस माइनस देखिए और ये कर दिए। तो जैसे कोई सोलर फार्म बनाता है उसको अब टेंशन नहीं लेना पड़ेगा कि अरे मतलब एकदम मेरा इन्वर्टर एकदम परफेक्टली मेंटेन रहे, क्योंकि अगर नहीं रहेगा तो ग्रिड डैमेज हो जाएगा। इस कारण से इसको आप किसी से भी मिला सकते हैं। डीसी को इसीलिए बनाया जा रहा है, डीसी पे इतनी मेहनत की जाए। इंडिया में भी आप देख रहे हैं कि काफ़ी डीसी पावर लाइंस पे काम किया जा रहा है, वो इसीलिए है कि कोल पावर प्लांट हो, चाहे हाइड्रो पावर प्लांट हो, चाहे सोलर फार्म्स हो या विंड फार्म हो, उससे बिजली ग्रिड में नहीं डाल के उससे बिजली सीधे सब स्टेशन तक ले जाया जाएगा और एक डीसी ग्रिड के माध्यम से ले जाएगा, मतलब एक नई ग्रिड बनाई जाएगी जिसे ज़मीन के अंदर दफनाया जा सकता है।
तो अच्छा, अगर डीसी में सब फायदे फ़ायदा है तो नुकसान क्या है? और हम लोग डीसी, आप तो पढ़े ही होंगे किताब में, war of the currents, basically जहाँ एसी और डीसी करंट के बारे में लड़ाई हुई थी। तो प्रॉब्लम ये है कि डीसी को हम लोग अब वोल्टेज बढ़ा नहीं सकते। मतलब जैसे मान लीजिए आपका डीसी का सोलर फार्म है, वो 1500 वोल्ट दे रहा है, ठीक है, आपका सोलर पैनल है जोड़ा हुआ है सीरियल में, आपका 1500 वोल्ट दे रहा है, ठीक है, 1500 वोल्ट मिल गया। अब उसको आप 2000, 20,000 वोल्ट या 30,000 वोल्ट तक तो नहीं बढ़ा सकते ना। यही तिगड़म आ जाता है कि ट्रांसफार्मर के चलते एसी इस्तेमाल किया गया। तो अभी के जो तिगड़म लगा लगा के हम लोग कोशिश कर रहे हैं, कोई भी तरीका नहीं है जैसे कि डीसी को लेकर डीसी को सीधे बढ़ा दें। आपके मोबाइल में किया जा सकता है, कम पावर के लिए आराम से किया जा सकता है, मतलब कुछ की मतलब वाट की बात हो रही है तो आराम से किया जा सकता है, लेकिन मेगावाट की बात की जा रही है तो नहीं किया जा सकता। तो इसलिए हमारे पास कोई ऐसी तकनीक नहीं है जो डीसी को डीसी संभाल ले। फिर उसके बाद ये आता है कि जो है भी जिससे हम लोग अभी ये कर रहे हैं, ऐसी चीज़ नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत नया है, 20-25 साल से इस पर मेहनत किया जा रहा है और चल रहा है। मतलब ऐसा नहीं कि देश बाय देश चल रहा है, ऐसा नहीं, नया चीज़ नहीं है, ये चल रहा है, बहुत महंगा है। तो पहला तो ये समझिए कि जो तरीके से हम लोग एसी आपका आया, ठीक है, क्योंकि एसी को आप ट्रांसफार्मर में डाल सकते हैं। सोलर फार्म क्या करते हैं कि ठीक है, सोलर फार्म लिए अपना एसी बना लिया, जो उनके पास था ही पहले इन्वर्टर, एसी बना लिया, अब उस एसी को बहुत बढ़ा दिया वोल्टेज, ठीक है, बढ़ा दिया। अब उसके बाद दोबारा उस हाई वोल्टेज को डीसी में बदलते हैं। अब वो चूंकि इतना हाई वोल्टेज है, मतलब 800 kV का है, मतलब 800 के बाद अब 3 जीरो लगाइए, उतना हाई वोल्ट है, मतलब 8 लाख वोल्ट का जो बिजली है उसको हैंडल करना मुश्किल बात होती है। तो उसको हैंडल करने वाले ये सब जो सिस्टम है, ये एक बंदा है छोटा सा, ये सब कैपेसिटर सिस्टम है, बहुत बड़ा यूनिट लगता है, बहुत झंझट होता है उसको हैंडल करने में। और जो जो ये सिस्टम भी है वो भी टिकता नहीं है। मतलब अगर आप एक ट्रांसफार्मर लगाते हैं अपने सब स्टेशन में, आप आंख मूंद करके निश्चिंत रहिए, वो चलने वाला 10-20 साल से पहले तो आपको टेंशन भी नहीं देगा। लेकिन ये सब मतलब ये सब जहाँ जहाँ बनाए जा रहे हैं वहाँ तो एक बैकअप बना के रख दिया जाता है फुल साइज का कि हाँ भैया ये उड़ने ही वाला है, हाँ उड़ा ठीक है, उसमें बैकअप में जाओ, इसको रिपेयर करो। मतलब समझिए ये अभी technology उतनी रेडी नहीं है। और ठीक है, आप एसी को डीसी में बनाना उतना झंझट नहीं है, आप एक ब्रिज रेक्टिफायर से कर सकते हैं, थोड़ा तिगड़म है, थोड़ा स्टेबलाइजर लगेगा, थोड़ा इंडक्टर लगेगा, थोड़ा कैपेसिटर लगेगा, किया जा सकता है। डीसी को दोबारा 3 फेज एसी बनाना वो तो और मुश्किल है, वो इतना मुश्किल है उसके बारे में बात करने का कोई लेना देना ही नहीं है। और उसको फिर वही झंझट हो जाता है कि सबका फेज फिक्स रखो, लेकिन वो अपने तरफ किया जा रहा है। जैसे मान लीजिए कहीं समुद्र से बिजली आ रही है तो आप अपने टच पे ही कर रहे हैं तो कोई टेंशन नहीं होती, उसमें उतना मुश्किल नहीं है, किया जा सकता है, लेकिन सस्ता नहीं है। इसीलिए अभी डीसी का जो इस्तेमाल हो रहा है वो सिर्फ इसलिए होता है कि दूर से बिजली ला के दूर तक ले जाना है। अभी सिर्फ बैकबोन का इस्तेमाल किया, या समुंदर के आर पार आपको बिजली ले जानी है, जैसे यूनाइटेड किंगडम और यूरोपियन यूनियन जो दोनों के बीच में समुंदर है, समुंदर के बीच से तो एसी आप ले नहीं जा सकते, तो डीसी ले जाया जाता है। तो उसी लिए अभी डीसी लिमिटेड है, technology नहीं है। जिस दिन technology अच्छी अच्छी होने लगी हम लोग सब यही इस्तेमाल करेंगे।
तो भविष्य में हम लोग क्या देख सकते हैं? भविष्य में सबसे पहले ये समझिए कि अभी जो का डीसी वोल्टेज है वो 800 kVA तक, मतलब 8 लाख वोल्ट तक का है, तो वो काफ़ी ऊपर नहीं है क्योंकि वोल्टेज और एम्पेयर सेम है। अगर आप एक सेम तार लेते हैं और वोल्टेज बढ़ाते चला जाता है, एम्पेयर घटते चला जाता है, आप बहुत ज़्यादा बिजली भेज सकते हैं। तो उस कारण से सब लोग हाई वोल्टेज चाहता है। ठीक है, हाई वोल्टेज चाहिए तो अल्ट्रा हाई वोल्टेज जो कहा जाता है उसका मतलब 1 मेगा वोल्ट, मतलब 10 लाख वोल्ट के आसपास का बात हो रहा है, भरपुष्ट वोल्टेज की बात हो रही है। तो जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ता जाएगा तो ज़्यादा ऊर्जा ले जा सकते हैं। चाइना ने अभी रिसेंटली एक प्लांट कंप्लीट किया है जो करीब 12 गीगावाट यानी 12,000 मेगावाट को ये डीसी लिंक के थ्रू भेजने का व्यवस्था कर रहे हैं। समझिए 12,000 मेगावाट भरपुष्ट अमाउंट है। दूसरा, हम लोग को अंडरग्राउंड करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप वोल्टेज बढ़ाते गए बढ़ाते गए बढ़ाते गए, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ac में बहुत बढ़ाया जा सकता है, तो फिर भी क्यों लिमिट क्यों नहीं किया, मतलब लिमिट क्यों कर दिया 33 किलो वोल्ट है। जो आपके Transformer में आता है वो 11,000 वोल्ट रहता है, जो रेलवे में रहता है वो 25,000 वोल्ट रहता है। ऐसा नहीं क्यों नहीं कर दिया कि मतलब एकदम बढ़ा दो बढ़ा दो 1 लाख तक, मतलब एकदम कोई टेंशन ही नहीं है। क्योंकि Transformer आते हैं, सब चीज़ किया जाता है, लेकिन अगर हाई वोल्टेज आसमान से जाने लगा, वो एक चीज़ करता है जैसे कहते हैं आर्किंग, जो बिजली गिरता हुआ देखते हैं वो वही है। तो अगर जैसे मान लीजिए ये तार है और इसमें 25,000 वोल्ट चल रहा है, ठीक है, नीचे नहीं गिरेगा, और लेकिन 10-20 लाख वोल्ट अगर आप दिए, वो कोई लेना देना नहीं है बारिश हो रहा है कि नहीं, वो सीधा यहाँ ऊपर से नीचे गिर जाएगा, सीधे आर्क मार जाएगा। कोई पेड़ उग रहा है, सीधे वो पेड़ पे बिजली गिर जाएगी। तो इस कारण से हम लोग वोल्टेज को अपना समझ के नहीं बढ़ा सकते कि बढ़ा दो जो करना है। तो इसीलिए ये सब बहुत ऊंचे होता है। आप देख के ही समझिएगा कि देखिए Transformer में जो बिजली जाती है वो कितने ऊपर से आती है और जो ट्रांसमिशन लाइन है वो कितना ऊंचा रहता है, और आपको देख के एक आइडिया लगने लग जाएगा कि ये ट्रांसमिशन लाइन 11,000 वोल्ट वाला है कि 25,000 वोल्ट वाला है, कि क्योंकि ऊंचाई बढ़ते चली जाती है। तो इस कारण से आप ये समझिए कि इसको ज़मीन में दफनाना ज़रूरी है, वहाँ पे आर्किंग की समस्या खत्म हो जाती है। प्लस जैसे भारत की आबादी 2 अरब तक पहुँचने वाली है, उस दरमियान ज़मीन का इस्तेमाल करना अच्छा बात रहेगा। अब गवर्नमेंट ये ज़मीन खरीद के फंस गया है कि वो ज़मीन का कुछ कर नहीं सकता, और उसके अगल बगल भी आपको खाली रखना है क्योंकि वो मतलब पूरी देश की बिजली इधर उधर कर रही है उसी से, और वो कभी ख़राब हुआ तो तुरंत वहाँ तक पहुँचना, ऐसा नहीं कि आप उसको ढक दिए एकदम दफना ये मतलब कर दिए, उसके अगल बगल बिल्डिंग में लगी। पहला तो रिस्क यही रहेगा कि बिजली आप ही बिल्डिंग में गिरेगी। तो इसीलिए अगर आप पावर प्लांट के आसपास रहिएगा, देखिए सब लोग बोल देते भैया ये आप यहाँ बिल्डिंग बनाए तो कम से कम इतना ऊंचा मत बनाइए क्योंकि आर्किंग का रिस्क बढ़ जाता है। तो इसी कारण से इसको ज़मीन के अंदर डाल देना सबके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। और सब स्टेशन तक, मतलब एक पावर प्लांट से सब स्टेशन के बीच में एक ग्रिड होगा जो सबको सबसे कनेक्ट करेगा। और जैसे मुंबई के पास है तो 5-6 मतलब अंडरग्राउंड से ऊपर ला के सब स्टेशन रहेंगे जो चलाएंगे। छोटे छोटे शहर के लिए एक सब स्टेशन होगा, बड़े बड़े शहर के लिए दिल्ली के लिए होगा 10-12 सब स्टेशन। तो सारे पावर प्लांट जो 1000 मेगावाट से ऊपर प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको आने वाले टाइम में, आने वाले मतलब यानी 10 साल, मतलब गाड़ी खुल चुकी है, भारत में भी काम शुरू हो गया है, अभी बस उस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट पाइपलाइन मतलब काम हो रहा है और आने वाले टाइम में उसको जोड़ दिया जाएगा और एक डीसी ग्रिड बनाया जाएगा जो कि पावर प्लांट और सब स्टेशन को जोड़ेगा। तो बीच का जो ac का नुकसान है वो हटा दिया जाएगा। तो यही हम लोग करने वाले हैं। और आने वाले टाइम में जैसे जैसे technology अच्छी होती जाएगी कि हम लोग 100 मेगावाट से नीचे का भी डीसी सिस्टम बना पाएंगे। अगर ऐसा हो गया तो मतलब छोटे छोटे सोलर फार्म्स भी डीसी के माध्यम से जोड़े जा सकेंगे। तो ये था मेरा वीडियो डीसी पावर ग्रिड के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको सीखने को कुछ मिला हो, अच्छा लगा हो, समझ में आया हो। अगर ऐसा है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। नहीं लगा कोई बात नहीं, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। आप कमेंट लिखिए कि अगले episode में आप क्या देखना चाहेंगे, और मैं कहूँगा कि आप सब्सक्राइब कीजिए। अगर फ्री हैं तो घंटी बजा दीजिए। आपने मेरा वीडियो देखा ये जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।